Hello everyone, welcome to my kitchen. आज मैं बना रही हूँ upma. ये upma मैंने बिना प्याज के बनाया है। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। upma बनाने के लिए मैंने हरी मिर्च ली है, करी पत्ता लिया है, हरे मटर लिए हैं और हरा धनिया लिया है। बहुत ही कम सामग्री है। एक कटोरी रोस्टेड sooji ली है, उसी कटोरी से तीन कटोरी पानी लिया है, एक चम्मच नमक लिया है, एक चम्मच राई ली है, सरसों के दाने, एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है और दो चम्मच तेल लिया है। कढ़ाई को गरम कर लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे, फिर उसमें हम राई डाल देंगे। आप इसमें वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये upma बहुत ही कम चीज़ों से बनाया है, लेकिन बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम हरी मिर्च और करी पत्ता डाल देंगे, थोड़ा हरा धनिया डालेंगे, हरी मटर डाल देंगे। मटर को दो मिनट के लिए भून लेंगे। ये upma बहुत ही टेस्टी लगता है और पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। अब हम sooji डालेंगे। ये रोस्टेड sooji है, इसे हम दो मिनट के लिए मिक्स कर लेंगे। ये मैंने मोटी वाली sooji ली है, आपके पास जो sooji अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। अब मैं नमक डाल देती हूँ। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डालें। धनिया पाउडर डाल रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये upma गरम-गरम बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम पानी डाल देंगे। मैंने यहाँ पर तीन कटोरी पानी लिया है। आप जिस भी कटोरी से sooji लें उस कटोरी से तीन कटोरी पानी ले लें, आपका upma भी परफेक्ट बनेगा। अब हम इसे मिक्स कर देंगे और पाँच से दस मिनट तक इसे पकने देंगे। इसे बीच-बीच में हिलाते रहें। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसे बीच-बीच में चलाते रहें। लास्ट में हम एक चम्मच घी डालेंगे, इससे upma बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे मिक्स कर दें।
लास्ट में हम हरा धनिया डालेंगे। ये हमारा upma बनकर तैयार है। इसे गरम-गरम सर्व करें। ये देखिए कितने अच्छे से बना है upma. अब हम इसे प्लेट में सर्व करेंगे। पहले बाउल में निकाल लें। यह हमारा गरम-गरम upma तैयार है।